हेलो गाइस वेलकम तो काटो मेंसी लव रीडिंग्स कैसे हैं आप सब फ्रेंट्स आज की जो रीडिंग है इसमें देखते हैं आपके परसन आपके लिए क्या फील कर रहे हैं हाँ पर ग्रीन पैन है और ब्लू पैन है तो दोनों पैन मेंसे जो भी आपको अट्रेक्ट कर रहा है आपको इस रीडिंग देखनी है ठीक है इंट्यूटिवली सेलेक्ट करिए कोई अपने परसन है उनके बारे में सोचिए और दोनों मेंसे जो आपको बहुत स्टॉंगली अट्रेक्ट कर रहा है जो कलर उसे आप सेलेक्ट करिए तो अगर आपको लगता है कि पाइल 2 की रेडिंग रेजोनेट नहीं करिए पाइल 1 की देख सकते हैं और जो भी पॉइंट्स आपको रेजोनेट कर रहा है उसी को आपको लेना है और अगर आप चैनल में नए हैं तो आप सब्सक्राइब कर लिजे लाइक करिएगा और यसे की कि- और को अगर ही जरूरत हो उसे मिल जाए गोशे जलीए अब देखते हैं ग्रुफ यन परसंब के लिए क्या फील करहे हैं टीक है तो लॉंग रीडिंग नहीं है शॉर्ट रीडिंग है आपके पर्सेन आपके लिए क्या फिल कर रहे है प्रूफ बन स्लेक्टिया है उनके पर्सेन उनके लिए क्या फिल कर रहे है 10 of heart Cancer Scorpio Pisces 3 of diamond क्या फिल कर रहे है आपके लिए Ace of clubs King of heart और देखते हैं और क्या फिल कर रहे है 9 of heart और क्या फिल कर रहे हैं आपके लिए 10 of diamond 9 of diamond ठीक है अगर आप already इस पर्सेन के साथ रिलेशन्शिप में हैं तो यह आपके साथ जो रिलेशन्शिप है उसको और भी आगे ले जाना चाहते है ठीक है यह आपको full commitment देना चाहते हैं आपसे marriage करना चाहते हैं क्यूं? क्यूंकि यह इंसान आपको बहुत बहुत प्यार करते हैं 10 of heart, king of heart यह पर्सेन आपको बहुत चाहते हैं इसमें कोई doubt नहीं है जो आप लोग के relationship में हो सकता है कि commitment issues हो सकता है कि पहले था पर अब आपके person जो है वो चीजे ठीक करना चाहते हैं यह आपको लेके बहुत ज़्यादा emotional है और यह आपके साथ legal relationship चाहते हैं तो यह ऐसा आपके लिए feel कर रहे हैं 9 of diamond जो है यहां यह बता रहे है कि आपके जो person है वो आपके साथ जो relationship है उसको लेके बहुत ज़्यादा सोचते हैं इनके दिमाग में हमेशा आपके लिए thoughts चलते रहते हैं यह कोई ऐसे person हो सकते हैं जो financially बहुत rich हो rich family से हो सकते हैं इनका status हो सकता है कि अच्छे job में हो अच्छे profession में हो ठीक है अच्छा पैसा कमाते हैं कोई ऐसे person मुझे नजर आ रहे हैं ठीक है अगर यह female है तो यह person बहुत ज़्यादा एक ऐसे person है जो बहुत ही loving caring type के person है सबके साथ मिलके रहते हैं ठीक है इस तरीके के यह person है तो इस person के दिल में आपके लिए बहुत ज़्यादा strong emotions है यह आपको बहुत चाहते हैं और यह आपके साथ जो relationship है उसको आगे ले जाना चाहते हैं और यह एक आपके साथ legal relationship चाहते है अगर आप दोनों के बीच में अभी तक commitment नहीं था तो यह person आपको commitment देना चाहते है ठीक है तो ऐसा situation नजर आ रहा है और देखते हैं यह person आपके लिए क्या feel कर रहे है जो भी reading देख रहे हैं उनके person उनके लिए क्या feel कर रहे है free क्या feel कर रहे हैं आपके लिए rage और bored ठीक है यह person हो सकता है कि अपने family से अगर इनकी family नहीं मान रही है ठीक है relationship के लिए तो तब भी यह person आपके तरफ आना चाहते हैं और आपके साथ जो है relationship उसको stable बनाना चाहते हैं और यह person जो भी decision लेना चाहते हैं वो बिल्कुल ground level पर लेना चाहते हैं कि imagination के दुनिया में ऐसा सोच रहे हैं ऐसा नहीं है यह person practical level में चाहते हैं कि आप दोनों का जो relationship है वो आगे बड़े ठीक है और यहाँ पर जो rage का कार्ड है rage मतलब गुस्सा तो आपके person जो है हो सकता है जो आप दोनों के बीच में आएगा ठीक है हो सकता है family हो जो भी हो उससे भी आपके person किसी ना किसी प्रकार से negotiate करके जो है चीजों को ठीक करेंगे मतलब अपने पूरे पावर में आके गुस्से से जैसे भी करके आपके person जो है वो आपके साथ में पास्ट में जो भी problems आई थी अब आपके person उसको peacefully resolve करना चाहते हैं वो आपके साथ बहुत जादा ने पीरिनेस ब्रकार प्रकार करते है और यहां लो चाहते हैं कि वो आपके साथ रहे प्र्मे टाक कोई भी रोक टोग नहें हो सकता यह इस कंप आपThe person को यह बहुत जाते हैं क्यों आंहीं अब टैरो से देख लेते हैं यह आपके person जो है वह आपके लिए क्या पील कर रहे है currently नाईट अ पेंतेकल्स टीक है तो यह परसेन बहुत जादा आपके लिए कमिटेड है यह अने life में stability चाहते हैं अब settle होना चाहते हैं और क्या फील कर रहे आपके लिए Ace of Pentacles ठीक आपके परसन फाइनेशल चीजों के बारे में बहुत जादा सोचते हैं ठीक यहाँ देखिए end of the day Four of Cups है आपके परसन इस वक्त अगर आपसे अलग है तो बहुत जादा अपने लाइफ में बोर्ड है वो situation से लड़ना चाते हैं जो भी आप दोनों के बीच में आएगा वो situation से लड़ना चाते हैं या फिर आप दोनों के बीच में अगर कोई लड़ाई हुई है पास्ट में तो आपके परसन उसको ठीक करना चाते हैं क्यूंकि यहाँ पर भी rage का काड़ा है यहां पर भी five of events आए मतलब आपके relationship में हो सकते challenges है तो आपके person उन challenges को से बाहर निकल के वो stand लेना चाहते हैं आपके लिए ठीक है तो यहां आपके person जो है आपके लिए बहुत strongly committed है और वो अपना decision वो सोच चुके है कि उन्हें आपके साथ एक नई शुरुआत करनी है एक न भी है ठीक है जो भी यहां पर है two of sorts तो अब आपके person उन्स difficulties जो आ रही है क्या मुझे two of sorts negative नहीं दिख रहा है यहां यह बता रहा है जो भी difficulty आने वाली है जो भी stress आने वाला है जो भी decision लेना है ठीक है आपके person अगर दो situation में फसे हैं तो वहां से भी बाहर निकल के यह person आपके तरफ ही commitment देना चाहते हैं हो सकता है family के बीच में और आपके बीच में choice करना है तो यह person आप ही को choice करना चाहते हैं ठीक है और है आपके लिए messages ठीक है आपके person आपके लिए क्या messages आपको देना चाहते है ठीक है आप यह जानते भी नहीं हो कि आपको कितना चाहते हैं you showed me what true love feels like ठीक है उनको आप से मिलके ही पता चला की सच्चा प्यार क्या होता है I want to talk to you again and explain things to you हो सकता है आप दोनों के बीच में कोई misunderstanding हो गई ती तो आपके person चाहते हैं कि आप दोनों के बीच में दोबारा बात शुरू हो और वो explain कर पाए आपको कि ऐसा क्यों हुआ था और क्या बोलना चाहरे है I am finally awakening to this love ठीक है उनको अगर आपके साथ suppression है तो उनको यह realize हो चुका है कि आप उनके लिए क्या माईने रखते हो इस प्यार का क्या मतलब है ठीक है आपके person को वो सारी चीजे इस वक्त realize हो रही है तो यह थी आपके person की current feelings जिन्होंने यह pen choose किया थ तो like का button जरूर प्रेस करेगा और share करना मत बुलिएगा so thanks for watching thank you Hello guys यह reading उनके लिए है जिन्होंने group 2 select किया है तो देखते है कि आपके person आपके लिए currently क्या feel कर रहे है जिन्होंने भी group 2 select किया है यह blue pen उनके person उनके लिए क्या currently feel कर रहे है 9 of clubs क्या feel कर रहे है आपके लिए 2 of diamond Ace of spade क्या feel कर रहे है आपके लिए 9 of diamond King of spade 9 of heart 5 of clubs or 7 of spade ठीक है ऐसा नजर आ रहा है कि आपके person जो है वो इस वक्त आपसे suppression में है और कुछ decision इन्होंने लिया है जिसकी वज़ा से आप दोने के वीछे problem चाहिए है या आपने लिया है या इन्होंने लिया है और ये person इस वक्त space चाहते हैं ठीक है हो सकता है इन्होंने intentionally आपके साथ अभी distance बनाया है ठीक है हो सकता है कि आप दोनों के बीच में इस वक्त बहुत जादा distance है physical distance, emotional distance हो सकता है और क्यूंकि ये person को इस relationship की वज़े से हो सकता है कि अभी anxiety stress हो रहा था ठीक है reason हम पता करेंगे और भी क्या reason है king को ऐसा हो रहा है anxiety stress क्यों आ रहा है क्योंकि यहाँ पर भी king of spade है यहाँ पर है ace of spade किसी pending decision की वज़े से आपके person परिशान है ठीक है हो सकता है कोई legal matter हो उसके decision का आपके करें कि उनके favor में आए और इस वज़े से आपके person परिशान है ठीक है तो इस वज़े से आपके person के back of the mind आप हो पर अभी आपसे उन्होंने distance करके रखा है ठीक है अभी आपके person बहुत सादा frustration है हो सकता है अपने काम की वज़े से है या इस relationship की वज़े से है या कोई past relationship की व अभाध बंधा हुआ सादा फील करें ठीक है ऐसा मुझे नजर आ रहा है तो देखते हैं हम आपके person आपके लिए और क्या फील करें झोभी reading देख रहे हैं उनके person उनके लिए क्या फील करें group 2 के person group 2 के लिए क्या फील करें Controlled Afraid क्या feel करें आपके लिए Transformed Illusive इस वक्त आपके person के दिमाग में जो है चीजे clear नहीं है यहां पर है lustful पर वो reversed में है अभी आपके person emotions या उनके हो सकता है cool down हो चुका है आप दोने के बीच में suppression हो चुका है ऐसा situation हो सकता है या इस person ने past में आपके साथ relationship में अपने तरफ से इतना effort नहीं डाला है क्यूंकि यह अभी हालात के मजबूर यह person जो है अपने according decision नहीं ले पा रहे रहे है यह बहुत जादा मजबूर है ठीक है हो सकता है इनको कोई दूसरा control कर रहा है जिसकी वज़़े से यह person अपने decisions नहीं ले पा रहे है और बहुत जादा डरे हुए है किसी से हो सकता है situation से बहुत जादा दरे हुए है या फिर कोई person है जो इनको control कर रहा है उसकी वज़े से आपके person जो है डरे हुए है और आप से इन्होंने इसलिए distance बना लिया है हो सकता एक इनके हमेशा thoughts में रहते हो हो सकता है कि status की वज़े से हो सकता है इनके family में status की वज़े से आप दोनों के बीच में दूरिया करा दी गई हो ठीक है और आपके person कोई आपके तरफ step नहीं ले पा रहे हैं और क्यूंकि ये दूसरे के control में हैं और बहुत ज़्यादा डरे हुए है किसी से ठीक है यहाँ पर transformed का भी कार्ड है ठीक है आपके person अभी अपने life में changes चाते हैं या हो हो सकता है कि आप ऐसा feel करते हो कि ये person पहले से बहुत ज़्यादा change हो चुके हैं वह सकता है कि बहुत ज़्यादा पहले बोल्ट थे पर अब ज़्यादा डरे रहते हैं ठीक है ऐसा type का situation है आपके person के दिमाग पर इस वाक्त elusive है मतलब situation बिल्कुल clear नहीं है कि आप दोनों क relationship आगे कहां जाने वाला है ठीक है हो सकता है इस वज़े से यहाँ पर ace of spade आया है कोई decision pending है ठीक है जो आपके person को clear नहीं है कि वो decision क्या होना चाहिए क्या लेना चाहिए उन्हें उस वज़े से आपके person परिशान है और वो wish कर रहे हैं कि decision जो है वो जो चाहते हैं उसी favor में आये ठीक है इसलिए आभी आपके person romance इन चीजों के बारे में नहीं सोच रहे है इसलिए जो है lustful जो card है वो reverse आया है ठीक है कुछ लोग के लिए वाइस वर्सा हो सकता है कि आपके person को लगता है कि आपके life में कोई ऐसा person है कि parents हो सकते हैं कोई भी person है जो कि आपको control कर रहा है जिसकी वज़े से आप उनकी तरफ कोई भी action नहीं ले रहे हो और आपके अंदर बहुत था changes आ चुके हैं और situation इस वक्त clear नहीं है देखते हैं आपके person आपके लिए और currently क्या feel कर रहे है यहां पर है nine of pentacles देखिए end of the deck है यहां पर queen of cups ठीक है देखे यह person जो है आपसे इनके feelings है कि आपसे प्यार करते हैं ठीक है पर situation में कुछ ऐसा है आप दोनों के बीच में जहां की यह person कोई action नहीं ले पा रहे हैं यह आपके साथ एक नहीं शुरुवात करना चाहते हैं और साथ में यहां पर है nine of pentacles ठीक है हो सकता है आपसे financially इतने जादा independent नहीं है और यह independent होना चाहते हैं या कुछ status का issue है आप लोग के बीच में जिसकी वज़ा से यह person अभी आपको commitment नहीं दे पा रहे हैं ठीक है आपको commitment नहीं दे पा रहे हैं यहां end of the deck भी है queen of cups जो की बता रहा है कि आप दोनों के बीच में एक strong connection है I am tired of this in out from this connection ठीक है in out connection आप लोग के बीच में है suppression होता है फिर मिलते हैं ठीक है उसकी वज़ा से आपके person बहुत ज़्यादा tired हो चुके है situation से और क्या feel करते हैं I am healing my inner child wound ठीक है आपके person किसी difficulties से इस वक्त गुजर रहे हैं और खुद को heal करें You showed me what true love feels like आपके person यह बोलना चाहते हैं कि उन्होंने आपको सच्चा प्यार किया है क्योंकि यहां पर भी king of cups आया है और क्या feel करें You triggered my spiritual awakening ठीक है आप से मिलके आपके person का spiritual awakening हो रहा है आप सब के person बोलना चाहरे है ठीक है हो सकता है बहुत ज़्यादा challenges आए है आप लोग के relationship में I was betrayed before forgive me if I find it hard to trust ठीक है वो सकता है कि past में इन्हें किसी दूसरे relationship में या इस relationship में धोका मिला है जिसकी वज़े से आपके person डरते हैं situation से कि दोबारा वैसी situation ना आ जाए इसलिए विश्वास नहीं कर पाते और क्या feel करें I stand guarded because I don't want to be betrayed ठीक है दो बार आ चुका है ये betrayed का card हो सकता है कि आपके person जो है trust issues इन में बहुत जादा है ठीक है हो सकता है इस वज़े से past में कोई difficulties आई थी आप लोग के बीच में उसकी वज़े से आपके person trust नहीं कर पा रहे हैं situation पे ठीक है और हो सकता है आप पे trust नहीं कर पा रहे हैं और end of the deck है आपके person के अंदर जो है बहुत जादा changes आए हैं आपके person आपको बोलना चाहरे हैं तो ये थी reading जिन्होंने group 2 slate किया था hope आपको resonate हुई है चैनल को subscribe जरूर करिएगा साथ में like button भी press करिए और साथ में share करिएगा so thanks for watching thank you